हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग नदी और नाव का सवाल पढ़ेंगे दोस्त। कॉम्पिटिटिव लेवल में बहुत क्वेश्चन आता है इससे, लगभग हर एग्ज़ाम में आपको एक आधा क्वेश्चन आपको दिख जाएगा। चाहे आप वो डीएलएड का एग्ज़ाम दें, ssc का एग्ज़ाम दें, पीओ का एग्ज़ाम दें, clerk का एग्ज़ाम दें, कोई भी एग्ज़ाम दें, इससे क्वेश्चन आपका लगभग कंफर्म होता है। बस कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है दोस्त, इससे ज़्यादा बहुत घुमावदार क्वेश्चन नहीं आता। अगर आपको समझ में आता है तो सवाल बहुत थोड़े से में बन जाता है, और नहीं समझ में आएगा तो बहुत दिक्कत होगी। थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत इजी क्वेश्चन बनेगा आपको, ठीक है। थोड़ा सा जो समझाते हैं ध्यान से देखिएगा। नदी और नाव, इसमें दो चीज होगा, एक नाव की चाल होगी, एक नदी की चाल होगी। नदी मतलब क्या? नदी थोड़ी चलती है, नदी में जो पानी है वो पानी बहता है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कि ये नदी है, ठीक है, ये नदी है, ठीक है, एक हमारा नाव है, एक नाव है, ठीक है। इस नदी में एक तो नाव की चाल होगी और एक पानी की धारा की चाल होगी। मतलब क्या बोलेंगे इसको? नाव की चाल बोलेंगे इसको, दूसरी होगी धारा की चाल, और एक होगा क्या, क्या होना चाहिए? नाव की चाल शांत जल में, शांत जल में होगी ना। नाव की चाल हम लोग निकालेंगे शांत जल में। क्वेश्चन क्या आता है? क्वेश्चन आता है कि जैसे मान लो नाव की चाल धारा के अनुकूल कुछ दिया रहेगा, धारा के विपरीत में कुछ दिया रहेगा, तो बोला जाता है कि चलिए धारा की चाल बताइए या नाव की चाल बताइए शांत जल में, ठीक है। तो आपको करना क्या है, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो ध्यान दीजिएगा। नाव की चाल, नाव की चाल, आप ध्यान देंगे, नाव की चाल शांत जल में, हाँ शांत जल में, शांत जल में मतलब जिस समय नदी की जो पानी बह रहा है उसमें कोई बहाव नहीं हो, शांत जल है, पानी एकदम स्थिर है, उसमें नाव की चाल क्या होगी? मान लेते हैं एक्स किलोमीटर पर आर है, मीटर पर सेकेंड भी होगा जैसा क्वेश्चन में दिया रहेगा उसके हिसाब से आप समझ लीजिएगा। यहाँ पर हम एक्स किलोमीटर पर आर ले रहे हैं, ठीक है। नाव की चाल दिया हुआ है शांत जल में। अब धारा की चाल भी कुछ तो होगा ना, धारा की चाल मान लेते हैं, धारा की चाल क्या मान लीजिएगा, वाई किलोमीटर पर आवर मान लीजिए, ठीक है। ध्यान समझिएगा, बस यही कॉन्सेप्ट ही है, इस पे सारा क्वेश्चन बन जाएगा। नाव की चाल शांत जल में एक्स किलोमीटर पर आवर, धारा की चाल जो पानी है, पानी की धारा, धारा मतलब क्या, पानी, पानी की जो चाल है, नदी में जो पानी बह रहा है उसकी जो चाल है वाई किलोमीटर पर आवर है। तो नाव की धारा के चाल के साथ कितना कैसे होगा, उसका किलोमीटर क्या निकलेगा, उसका speed क्या होगा, speed of a boat along with current, धारा के साथ क्या चाल होगी, तो क्या होगा, शांत जल में जो होगा और धारा की चाल होगा, दोनों जुड़ जाएगा। जैसे मान लो हम चल रहे हैं और कोई हमको पीछे से धक्का मार रहा है, तो क्या होगा, speed क्या होगा, मेरा जो चलने का speed है वो प्लस जो हमको धक्का मार रहा है उसका speed, दोनों speed में ऐड हो जाएगा, सिंपल। यानी कि हमको दोनों का शक्ति साथ में मिल जाएगा, मतलब इधर नाव का तो अपना speed है ही है, धारा का भी चाल मिल गया, तो दोनों मिलके चाल को बढ़ा देंगे, ठीक है। तो नाव की चाल धारा के चाल के साथ क्या होगा, नाव की चाल धारा की चाल के साथ क्या हो जाएगा, दोनों को जोड़ दीजिए, simple, x plus y kilometre per hour, ठीक है। अब यही नाव की चाल धारा की चाल के साथ नहीं, धारा के विपरीत दिशा में। मान लेते हैं नाव यहां से चला गया हो, speed ऐसे है, इधर से धारा की चाल ऐसे है, ठीक है। नाव यहां से यहां तक पहुंच गया है, क्या है, नाव यहां तक पहुंच गया है। अब क्या है, इस नाव को इधर आना है, वापस आना है, तो क्या होगा, नाव तो इधर से आएगा ना। जब नाव इधर से इधर आएगा तो कितना ताकत लगाना पड़ेगा, एक तो धारा के चाल के उल्टे दिशा में आना है उसको, ठीक है। यानी चाल क्या होगा, जो इसकी speed होगी, इसकी फोर्स के कारण इसका speed जितना फोर्स से ये लग रहा है, पानी बह रही है, उतना कारण इसको घटाना पड़ेगा। तो नाव की चाल धारा की विपरीत दिशा में, नाव की चाल धारा की विपरीत दिशा में क्या हो जाएगा, x minus Y.
यानी कि जब उल्टा आ रहा है तो नदी इधर से बह रही है, नदी इधर से बह रही है और नाव इधर से आ रहा है, तो क्या होगा, एक दूसरे को रेसिस्ट करेगा, प्रतिरोध करेगा, उल्टा करेगा। तो उल्टा जब करेगा तो क्या करेंगे हम, घटा देंगे उसमें से, सिंपल। नाव की स्पीड में से धारा की चाल को घटा देंगे तो धारा के विपरीत दिशा में स्पीड निकल जाएगी। क्लियर है? इन्हीं दोनों से नाव धारा की चाल का जो भी समस्या होगा सब बन जाएगा। अब देखिए, आप बोलेंगे सर क्वेश्चन में ये दिया रहता है कि सर नाव की चाल धारा की चाल के साथ दिया रहता है कभी-कभी, और उसके विपरीत दिशा में चाल दिया रहता है, तो हमको पूछता है सर शांत जल की चाल क्या होगी, नाव की चाल क्या होगी, या धारा की चाल क्या होगी। देखिए एकदम कॉमन सेंस, एकदम बिल्कुल कॉमन सेंस। अगर ये दिया हुआ है एक्स प्लस वाई दिया रहेगा, एक्स माइनस वाई दिया रहेगा, हम आपको कॉमन चीज़ बता रहे हैं। अगर ये दिया हुआ हो, ये तो हम मान के बना के हम ये किया ना, ठीक है। अब मान लीजिए थोड़ी देर के लिए इसको भूल जाइए, थोड़ा देर के लिए इसको भूल जाइए, और ये दोनों दिया हुआ है, नाव की चाल दी हुई है धारा की चाल के साथ और उसके विपरीत दिशा के साथ दी हुई है, तो आपको पूछा जाएगा कि धारा की चाल क्या है। धारा की चाल क्या है, वाई है। धारा की चाल क्या है, वाई है। तो आपको क्या करना क्या है, इन दोनों को जोड़ दीजिए, x plus y plus x minus y, दोनों को जोड़ दिए तो क्या हो जाएगा, देखिए तो y से y कट गया, क्या बचेगा टू एक्स। अगर इसमें हम टू से भागा दे दें तो क्या बचेगा, x। यानी कि हम नाव की चाल के साथ धारा के साथ जो चाल है और नाव की चाल धारा के विपरीत समय, अगर इन दोनों को जोड़ के बटा दो कर दें, क्या करें, इन दोनों को जोड़ के, यानी x plus y plus x minus y upon two कर दें, दोनों को जोड़ के उसको दो से भागा दे दें, तो किसकी चाल निकल जाएगी, x। x क्या होता है, यानी नाव की चाल शांत जल में निकल जाएगी। अगर ये दिया रहे और दोनों को जोड़ के हम दो से भाग दे दें तो हमको x निकल जाएगा। तो x आएगा तो क्या होगा, x मतलब क्या, नाव की चाल शांत जल में ऐसे निकलेगा। जब आपका धारा के साथ दिया रहेगा, धारा के उल्टी दिशा में दिया रहेगा, अगर दोनों दिया रहता है, अब उसके बाद बोलता है कि आप निकाल के बताइए हमको कि नाव की चाल शांत जल में क्या होगी, तो दोनों को जोड़ के बटा दो कर दीजिए, आपका ये निकल जाएगा। अगर आपसे ये पूछा जाए ये दोनों देकर, अच्छा ये बताइए धारा की चाल क्या होगी, तो एक में से दूसरे को घटा के बटा दो कर दीजिए। देखिए कैसे आता है। यहाँ पहला क्या है, x प्लस वाई, ठीक है, माइनस कर दीजिए x माइनस वाई को, तो x plus y minus x plus y, minus x plus x cut गया, two y upon two, two से टू कट गया, इसका मतलब वाई, वाई मतलब धारा की चाल निकल जाएगी। देखिए सारा थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएँगे, टोटल सवाल बन जाएगा। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। हम भी हम आपको कुछ सवाल को बना के दिखा देते हैं, आपको फटाफट समझ में आएगा। ठीक है, आपको बना के दिखाते हैं अभी तुरंत। इसको इरेज करते हैं दोस्त और आपको हम बना के दिखाते हैं। आपको देखिए कैसे सवाल बनेगा आपसे। कुछ नहीं करना दोस्त, थोड़ा सा कॉमन सेंस है, ध्यान देना है, सवाल को समझिए कि उसमें क्या गिवन है। पता है हम लोग से सवाल क्यों नहीं बनता, हम लोग को गिवन समझ में नहीं आता। अगर गिवन समझ में एक बार आ गया ना, क्या क्वेश्चन में दिया हुआ है और क्या निकालना है, एक बार समझ लीजिए, उसके बाद सवाल देखिए क्या मस्त बनता है दोस्त। यहाँ देखिए सवाल हम आपको एक दो बना के दिखाते हैं। जैसे सवाल दिया हुआ है, एक नाव शांत जल में एक घंटे में छह किलोमीटर जाता है। अब देखिए यहाँ पर सवाल में क्या दिया हुआ है, एक जो नाव है, आ, हाँ, शांत जल में एक घंटे में छह किलोमीटर जाता है, शांत जल में। देखिए क्या हम लिखे हुए थे, नाव की गति शांत जल में, ठीक है, एक्स, एक्स याद है ना, ठीक है, एक घंटे में छह किलोमीटर, तो यानी कि हम लोग नाव की चाल शांत जल में एक्स माने थे ना उस समय, याद होगा आपको। तो एक्स बराबर क्या दिया हुआ है इसमें, देखिए हम यहाँ पर एक्स वाई लिख रहे हैं, आप समझ लीजिएगा कि नाव की चाल शांत जल में, ठीक है, नाव की चाल शांत जल में, ऐसे करके आप लोग बनाइएगा। एक्स इज इक्वल टू कितना है, एक घंटे में छह किलोमीटर जाती है, तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, दूरी अपॉन समय, दूरी कितनी है छह किलोमीटर, समय कितना है एक घंटा, इसका मतलब छह किलोमीटर पर आवर, ठीक है। परंतु वह धारा के प्रतिकूल दूरी, यही दूरी तीन गुने समय लेती है, धारा के उल्टी दिशा में, धारा के उल्टी दिशा में आने में उसको कितना समय लगता है, तीन गुना समय लगता है। शांत जल में चाल दिया हुआ है, अब इतनी, इतनी ही दूरी को प्रतिकूल दिशा में, प्रतिकूल मतलब उल्टी, अपोजिट डायरेक्शन में, विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में गति क्या हो जाएगी उसकी? दूरी बटा समय। अब यहाँ देखिएगा दूरी क्या है और समय क्या है। समय क्या है? तीन गुना ले रहा है, दूरी वही है, छह बटा तीन गुना समय है, तो क्या हो जाएगा? टू किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब क्या बोलता है कि हमको धारा की चाल क्या होगी, धारा की चाल कैसे निकलेगी, सोच के देखिए। ये हमारा क्या है, ये हमारा शांत जल में नाव की चाल, शांत जल में एक नाव शांत जल में एक घंटे में छह किलोमीटर जाती है, परंतु वही प्रतिकूल, यही दूरी चलने में तीन गुना समय लेती है। तो धारा की चाल क्या होगी? धारा की चाल सिंपल है, क्या करेंगे, इतने में से इतने को घटा देंगे, धारा की चाल निकल जाएगी। धारा की चाल क्या हो जाएगी, धारा की चाल माइनस कर दीजिए, छः माइनस दो बराबर चार किलोमीटर पर आवर। सिंपल, कोई कठिन है क्या? देखिए एक दूसरा सवाल आपको बता देते हैं, आपको जल्दी समझ में आएगा। आ, एक दूसरा सवाल बोलता है कि एक जो नाव है, एक नाव आठ घंटे में धारा के विपरीत दिशा में चालीस किलोमीटर जाती है। एक नाव आठ घंटे में धारा की विपरीत दिशा में जाती है, ठीक है, तथा छह घंटे में धारा के अनुकूल छत्तीस किलोमीटर जाती है। तो शांत जल में नाव की चाल बताइए। आठ घंटे में धारा की विपरीत दिशा में, धारा की विपरीत दिशा में क्या हम लोग बोले थे, एक्स माइनस वाई, याद है ना, एक्स माइनस वाई। देखिए हम इसको समझने की कोशिश कीजिएगा, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ जाएगा, यहाँ समझिए केवल। एक घंटे हम, हम आपको पूरा लैंग्वेज नहीं लिख रहे हैं, हम आपको बस एक्स और वाई में समझाने की कोशिश कर रहे हैं। कोशिश कीजिएगा, लैंग्वेज आप खुद से इस तरह लिख लीजिएगा, ठीक है। तो क्या बोलते हैं, नाव आठ घंटे में धारा की विपरीत दिशा में चालीस किलोमीटर, यानी कि धारा की विपरीत दिशा नहीं, एक्स माइनस वाई। ये क्वेश्चन हो गया है। अब दूसरा क्वेश्चन है, देखिए एक्स माइनस वाई दिया हुआ है, क्या दिया है, एक्स माइनस वाई मतलब चालीस किलोमीटर ना, चालीस अपॉन आठ, ये हो गया किलोमीटर पर आर, मतलब आठ पंचे चालीस, यानी कि पाँच किलोमीटर पर आर।
कैसे? धारा की विपरीत दिशा में, तथा छः घंटे में धारा के अनुकूल 36 किलोमीटर चलती है। यानी कि x प्लस वाई जाने में कितना समय ले रही है? 36 किलोमीटर जाने में छः घंटा लेती है। तो छाछक छत्तीस किलोमीटर पर आवर मतलब छः किलोमीटर पर आवर। क्वेश्चन में क्या पूछता है? शांत जल में नाव की चाल क्या है? दोस्त ये वाला क्वेश्चन ना बहुत सारे एग्जाम में आया हुआ है, स्नातक स्तरीय में, ssc में आया है, सीपीओ में आया है, सीपीओ में भी दो बार आ गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें पूछता है शांत जल में नाव की चाल। शांत जल में नाव की चाल क्या है? एक्स होता है ना, एक्स निकालना अपने को, क्या करना है? एक्स निकालना है। दोनों इक्वेशन को जोड़ दीजिए तो कैसे हो गया? अगर x minus y is equal to five है और x plus y is equal to छः है, याद होगा हम लोग कैसे हम लोग सॉल्व करते थे क्लास सेवन में, एट में, नाइन में, टेन में, याद कीजिए। दोनों को ऐड कर दीजिए, ये दोनों कट गया, टू एक्स बराबर छः पाँच ग्यारह, एक्स बराबर ग्यारह point two, five point five kilometre per hour. बन गया दोस्त। अगला क्वेश्चन देख लें, एक क्वेश्चन और देख लेते हैं दोस्त। अगला क्वेश्चन है, एक नाव नदी की धारा के अनुकूल दिशा में एक घंटे में आठ किलोमीटर जाती है। धारा के अनुकूल दिशा में, यानी कि x plus y, x plus y, clear है? यहां बना देते हैं दोस्त, देखिएगा। धारा के अनुकूल दिशा में क्या करती है? एक घंटे में आठ किलोमीटर, यानी कि x प्लस वाई बराबर क्या दिया हुआ है? एक घंटे में आठ, यानी कि आठ अपॉन एक, यानी कि एट किलोमीटर पर आवर। और धारा की विपरीत दिशा में एक घंटे में दो किलोमीटर जाती है। धारा की विपरीत दिशा यानी कि x minus y, x minus y मतलब कितना? एक घंटे में दो किलोमीटर, यानी two upon one is equal to two kilometre per hour. तो मांगता क्या है? नदी की धारा की चाल निकालना है। धारा की चाल क्या है? Y है, हमको y चाहिए तो क्या करना पड़ेगा? इसमें से इसको घटा दीजिए, तो यानी x प्लस वाई और x माइनस वाई बराबर एट बराबर टू, इसको माइनस करेंगे ये कट जाएगा, two y is equal to six, आठ में से दो गया छः, तो इसलिए y is equal to क्या होगा? छः upon two is equal to three kilometre per hour. धारा की चाल कितनी हो जाएगी?
दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर पर आवर आंसर है दोस्त। क्लियर है? तो इस तरह से हम लोग सवाल बना सकते हैं। सवाल कोई कठिन नहीं है दोस्त, बहुत ईजी सवाल है सब। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, सारा सवाल बन जाएगा आपसे। सारा क्वेश्चन को हम स्क्रीन पर डाल देंगे। और आपको कोई भी अगर समस्या होती है धारा नाव को लेकर, आप उसको कमेंट बॉक्स में डालिए, हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे दोस्त। ठीक है, कैसा भी क्वेश्चन हो भेजिए, हम लोग ट्राई करेंगे। क्वेश्चन टफ नहीं है, हम क्वेश्चन को सबको डाल देंगे आपके स्क्रीन पे। अगर ज़रूरत पड़ती है तो कुछ और सवाल अगर हमको और मिलता है कुछ अलग अलग टाइप का, जितना भी सवाल बताएं दोस्त, हर एग्जाम में दो बार तीन बार आया हुआ है, स्क्रीन पर डालेंगे आप देख लीजिएगा, दो बार तीन बार हर एग्जाम में आया हुआ है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, और भी हम कुछ सवाल को डाल देंगे आपके लिए। ठीक है, आप बनाइएगा, दिक्कत होगा बताइएगा दोस्त। मिलते हैं अगले वीडियो में, प्रैक्टिस कीजिएगा इसको दोस्त। Thank you.